लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें दूर तक फैले हुए ये उंचे पहाड और देवदार के लंबे पेड़ अपने साए में नजाने कितनी दास्ताने चुपाए हुए हैं इन्ही दास्तानों में से एक दास्तान है वर्मा कोटेज की जो इन पहाडों के बीच है वर्मा सहाब और उनकी पत्नी तो बरसों पहले पर लोक सीधार गए पर अपने पीछे छोड़ गए एक रंगीला खुश मिजास मचलता हुआ भाहुरा यानि कि उनकी इकलाती आौलाद विजे वर्मा और करोडों का ये बिजनिस एक बार एक बार प्यार से तु बोल प्यार से तु बोल मेरे यार एक बार एक बार प्यार से तु बोल प्यार से तु बोल मेरे यार जब एक लड़का किसी लड़की से मिले उसे हो जाता है प्यार जो मूसे तो कुछ भी न कहे पर दिल तो ये कहता है यार एक बार एक बार प्यार से तु बोल प्यार से तु बोल मेरे यार एक बार एक बार प्यार से तु बोल, प्यार से तु बोल मेरे यार जब एक लड़का किसी लड़की से मिले उसे होच जाता है प्यार वो मुझ से तो बुच्छ भी नो कहे पर दिल को ये कहता है यार एक बार एक बार प्यार से तु बोल, प्यार से तु बोल मेरे यार सामने तु आ गई, बेकरारी छा गई, पहली मुला कात हो गई सामने तु आ गई, बेकरारी छा गई, पहली मुला कात हो गई प्यार से तु बोल मेरे यार प्यूज़ लुज़ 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 ऐसा दिल रुबा हसी देखा मैंने ना कही तुने मेरा दिल चुरा लिया ऐसा दिल रुबा हसी देखा मैंने ना कही तुने मेरा दिल चुरा लिया तेरे इन सवालों में खो गई खयालों में तुने दर दिल मुझे दिया मेरे धड़कन पे मेरे चाहत पे मेरा ना इतिया एक बार एक बार प्यार से तु बोल प्यार से तु बोल मेरे यार जब एक लड़का किसी लड़की से मिले उसे हो जाता है प्यार वो मुझे तो कुछ भी न कहे पर दिल तो ये कहता है यार एक बार एक बार प्यार से तु बोल प्यार से तु बोल मेरे यार एक बार एक बार प्यार से तु बोल प्यार से तु बोल मेरे यार प्यार से तु बोल मेरे यार प्यार से तु बोल मेरे यार आप तक परे सो ना है चाह रख दिया अपने आप पी ले ना ताका अब क्या है यह देखो क्या है अब आज फिर नाराज है नाराज नहीं होंगे तो क्या खुश होंगे अब कौन सी गलती हो गए हमसे गलती अरे पूछो जाकर अपने विक्रम अंकल से अंकल आयते अरे कब कब नहीं आये वो कितनी बार फोन किये अरे किस किसे जुट बोलू तुम्हारे ल अरे तुम्हे किसी कंट्रेक्ट पे साइन करने है और आज उसकी आखरी तारीख है बस इतनी सी बात ये इतनी सी बात है और क्या आज आखरी तारीख है ना तो दस्तकत हो जाएंगे दस्तकत हो जाएंगे रोक क्यूंदी क्या? अपनी प्यारी सी मुस्कुराहट. काका! क्या है अब? मुस्कुराईये न? मुस्कुराईये. अरे मेरे प्यारे काका, प्लीज? जा जा जागर जल्दी से तयार हुआ, जा. अब पता चला कि नया दिन शुरू हा है. रामदीन! नमस्ते साथ. रामदीन! आये विक्रम बाबू, आये. आ, मतलब ये के छोटे साहब बहादूर आज मौजूद है. आपको कैसे पता चला? तुम्हारी मुस्कराहत से. तुम कब और कैसे मुस्कराते हो, मुझे मालूम है. भुला उसना राइक पुलू. गुद मॉर्निंग, अंकल. अंकल, मैं कब से आपकी रहा देख रहा था? ताका बता रहे थे कि आज कोई आखरी तारीख है, कुछ कॉंट्रेक्ट साइन करवाने है? ओहो, आखरी तारीख वाला कॉंट्रेक्ट, बहुत परिशान कर रहा था इसमें. इसमें नहीं, तुमनें. मैंने? ओहो, यानि कि मैंने तो दस्रकत करने इसमें. वाउ, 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 वट नाइस पैन. इंपोर्टिट है? अंकल, आपका भी जाब नहीं है. हर चीज का एक नहीं स्टाइल, हर बात का एक नहीं अंदाज. पक्वास बंद करो. करू? साइन. हो गया. आखरी तारीख वाला काम हो गया. अंकल, नाश्ता वाश्ता? नाश्ता यंग मैन इस वक्त दिन के देड़ बज़े हैं, ये नाश्ता का टाइम नहीं, लंच का टाइम है. तो लंच? लंच हम कर चुके हैं, अब हमारे ओफिस जाने का टाइम है. तो आप भी काम पे जा रहे हैं? हम काम पे जा रहे हैं. मैं भी काम बेजारा हूँ. कैसा काम? शिकार. कहे का शिकार? खर्गोश का. आई. हाम मनाली, इसी बरफ पर फिसलते फिसलते कांता. कांता? हाँ, शांता, इसी बरफ पर फिसलते फिसलते जिन्दगी हातों से फिसल गई और वो मुझे केला छोड़ गई. काश मैं भी उसके साथ फिसल गया होता. पिछले पांच साहनों से, सर्दी हो या गर्मी, बरफ हो या धूप, मैं इस पुल के आसपास पैटकर उसकी रहा देखा करता हूँ. और आज अचानक तुम आ गई कांता? मेरा नम शानता है मनोज. अरे नाम कुछ भी हो, मुझे तो सिर्फ काम से मतलब है. क्या? मेरा मतलब फर्क तो सिर्फ कर शक है, पाकी आनता तो है, उपर वाला जानता तो है, मेरे खम को मानता तो है, सच बताओ कांता, मेरा मतलब शानता, क्या तुम वही हो और अगर नहीं हो और यह तुम्हेरा दूसरा जनम है तो तुम पांच सानों में इतनी बड़ी कैसे होगी यह तुम क्या कह रहे हो मनुझ कहीं तुम मजाख तो नहीं करें मजाख तुम कांता को मजाख मेरा मतब शांता को क्या नाम था उसका कांता मेरा ना कुपाल कि अ, कि लिए रेता से सुझड़े बेर! क्या हुआ? कुछ नहीं और सुंद्थ कूश्य और सुझछ घुह है. मेंहीड ऐंत। भरति ठीक है. कोई भरति मैं ठीक है. ज़रूरत है. सारा बदन बरफ की तरह धंडा है मैं कहरा नौ में ठीक हूँ, बुरस अपना देखा था बस धर्थ तेरी की, तुझे देखकर मेरी जान निकल गई थी एय, जान के बच्चे, आज कौन से जान को बिदा कर क्या है थी कोई, जानता, मेरा मतभए कांता चली गई कई काम से बिचारी एक बात बता घदे, तुझे का बकल आएगी, क्यों अपनी जिंदीगी बरबाद कर रहा है अरे कोई आबाद करने वाली मिल जाए, तो मैं उसे तेरी भाबी बना दूगा भाबी या भाबी या, अरे को अच्छी लड़की ढूंके शादी वादी कर ले या अरे अच्छी लड़की की तो तलाश कर रहा हूँ तुभी ढूंदे न कोई अच्छी सी, तेरी कसम को पाए जो लड़की तू बताएगा, उससे मैं शादी कर लूँगा Promise? I promise मुझे तरी बात पसंद आई या, भाई अपनी पसंद तो आ गई आय है, क्या पाओ है भाई भाई इन्हें जमीन पर नहीं हमारी छाती पर रखिये ना जीज़ा है, क्या कमर है, क्या लचक है जैसे मनमें गुद गुद ही हो जैसे फूलों की सारी लाली चुरा ली हो जाने मन इन प्यारे भाईआरे हाथों से हमारे मुझ की कि कुम सॉरी, मुँ के बजाए मुँ पर दे दिया यह हुई ना बात, बीजे के लिए से बहतर और कोई बला हो नहीं सकती अरे है का वो यार? वो रही सामने, रंग बिरंग के कपड़े पेने हमारी तरफ ही आ रही अरे क्या बात है गोपाल, जिन्दगी वाकी सवर जाएगी नस्दीक संबल कर जाना, बरना सुरत बगड़ जाएगी अच्छा, अगर यह बात है तो लगे शेट, मैं तुम्हें सौका भाद देता हूँ तो मेरे भी लगे पचास सौका भाव है ना? हाँ अब देखना विजे का फॉर्मिला 44 चला चला फोटो किष्वादे अरे, कितना हैंसम है यह दो नो? हाँ यार अरे, दूसरे ने हमें देखकर मुझें फेर लिया अरे, शर्मा रहा होगा लेकिन कितना स्माच है ना? चलो गुपाल, चले अरे, यह तो लंगड़ा है हाँ, हाँ, लंगड़ा हूँ मैं अरे, गोली मार दो मुझे, पाड़ी से फेक दो मुझे आप जैसे खुपसूरत और पूरे इंसानों के पीच मुझ जैसे अधूरे इंसान को जीने का कोई अक नहीं क्या हुआ? क्या बात है लड़कियों? आंगू मैं बताता हूँ, हाँ, मैं लंगड़ा हूँ, सर और इन लोगों को मेरा लंगड़ा होना पसंद नहीं अब आप ही बताए, अगर भगवार ने मुझे ऐसा बनाया तो इसमें मेरा क्या दोश है? आप तो इनके टीचर हैं, क्या आप इने यही शिक्षा देता है मुझे अपने चोटी बहन समझ कर माफ कर देजिए अरे तुम तो रो रही हो, ठीक है तुम्हे चोटी बहन समझ कर मैं तुम्हें माफ कर देता हूँ, जाओ जाओ और खेलो, जाओ जा तु भी खेल, ओ, सॉरी यह सब क्या था? विजे का फार्मिला 44 क्या? और अभी तो शुरुवाद है, आगे तमाशा देखना अब तो मेरा हाथ छोड़ दे और मैं लड़कते हुए उस खाई की तरफ जाऊंगा और फिर दुनिया से एक और नेक इंसन कम हो जाएगा क्यों? अरे नहीं यार, तू समझा नहीं, वही मुझे समभालेगी, तू देख तो सही देख, पीछे खाई है, तू ऐसे कोई हरकत नहीं करेगा, समझा कॉपाल, शर्ट तू नहीं लगाई है अरे भाड में गई शर्ट, चल साला डर पो अब ठीक हो ना? साला कलाकार जी? बिमार है न, क्या जरूती जलान पर ऐसे भागने की? कुछ हो जाता तो? जो हो गया तो हो गया न, देने दीचे थैंक्यू मैडम, मेरी वज़े से आपने अपनी जान को खत्रे में डाल दिया एक आपहिच के लिए? प्लीज, कुछ मत कहिए, आप ठीक तो है न? ठीक है, अब मैं कुछ नहीं कहूंगा सारा कुसूर तो उस रेस का था रेस? हाँ, मोटरसाइकल रेस जुनून था मुझे मोटरसाइकल चलाने का बहुत बड़ी रेस थी और इससे पहले कि मैं जीत का कप अपने हाथों में उठा पाता मैं अपना बोज उठाने के काबिल ना रहा विनिंग पॉइंट पर मोटरसाइकल फिसल गई और मेरे पैर की हटी कई जगा से तूट गई चूट अपरेशन हुए डॉक्टरों ने कहा कि मैं ठीक हो जाऊंगा बिल्कुल पहले की तरह मगर मेरा दिल तूट गया था खुद को घर की चार दिवारी में कहिद कर लिया किताबें पढ़ता था कीत लिखता था वाइलिन बजाता था बकवास यार दोस्त मुझे कभी-कभी भार ले जाते थे जैसे जबर्दस्ती आज मुझे यहां तक ले आए डॉक्टरों ने कहा मैं चल तो क्या फिर से दोड़ भी सकूंगा और क्या हो गया यहां क्या हो गया आप तो दोड़ रहे थे आप बाकी दोड़ रहे थे के बाद मैं हस रहा हूं सीमा, पहली बार ऐसा लग रहा है कि जिंदगी अब भी बागी है, तुम से मिलकर मैं एक अजीब सा confidence महसूस कर रहा हूँ, इसी तरह मुझे देखती रहना, देखो सीमा, देखो मैं चल सकता हूँ, मैं चल तो क्या, मैं भाग भी सकता हूँ, मैं चल सकता हूँ, सीमा, प्लदी एडिएट, बाए, वाग गोपाल, वाग, कमाल हो गया, अरे विजए शर्थ हार गया, भो भी सोका भाओ, तो पचास का कितना हुआ, अरे हिसाब लागाने बैठेगा तो रात हो जाएगी, अरे यार रात तो तब हो गया, अरे यार रात तो जब पहले हमारी पार्टी होगी, वो भी विजए के हारने की पार्टी, अरे छोड यार, हाराओ घिलाडी क्या पार्टी देगा, अरे बेवकूफों, अभी तक हार और जीत का फैसला हुआ नहीं, खेल अभी बाकी है, अरे अब क्या बाकी है, तुझे क्या लगता है कि कि वो इस वक्त है का, वो इस वक्त शापिंग सेंटर में, तुम ब्यूगल बजाओ, मैं, समझ गया ना, लो आगए कल वाले कलाकार, धोके और फ्रोड के उस्ताज, नमस्ते जुए, आखिर ये सब नाटक करने की क्या जरुवत थी, तुमारी होने वाली भाभी लाने के ल थी, हाँ, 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 फर्मा जिये, हमारी मेम साब सिर्फ देख रही है कि कुछ खरीदा भी है, खरीदा भी है, पैंग भी हो गया, कितना हुआ, पांज और पे, तुड, ये दीजे, थैंक यो, उनसे कह देना कि मैं बाहर ख़डा हूँ, जी अच्छा, एक्स्क्यूज मी येस ये भी पैकर देजिए और बिल देदीजिए प्ली आपका क्लियर हो गया हां किसने की आपके साब मेरे साब ने कौन वह बाहर खड़ें आपकी रहा देख रहे है जालेग आए मैं पोस्ट आफिस जा रहा हूं तुम अपनी सेलियों के साथ आ जाना बाई एक बार मेरे हा किरुदए बहार इता जाए है हूं प्लुदÁ। पूर रहा दॉताओ है जो भी तैला झाल सकताओ हुआ हुआ कि थे रहा पादे एख हुआ अहुआ हुआ है आध देपनोर लुग हैं रहाँ है एप आध्यु कर दो है दो ऊच प्रवस्टे अपर रहा कि अध्युक्ताओ आध युड्य है अग्युक्ताओ मुझे देखके यूँ तेरा मुश्कुराना यो नजरे मिलाके यो पलके जुकाना सनम ये प्या ही तो है कार के बहाना यो पीछे पीछे आना अगेली मुझे पापे यो राहों में सुसाना सनम ये प्या ही तो है सनम ये प्या ही तो है तुमसे ही मुझे को प्यान है चाहूं तो दिल पे करार करूं पाहों में भर लू मैं तुझे आजान जाना इकरार करूं नजर तु आदा तु दिगर तु मपा तु जाने की गर तु है मेरी जिन्दगानी पकड के कलाई ये उनली दबाना ये नजरे मिलाने ये पल के जुकाना सनम ये प्यार ही तो है आई मजाँ चखासना तेरे तो हरे कोट पे आई मजाँ चखासना तेरे तो हरे कोट पे नखों धलाज के से से बसना चले जजबात पे ये शोखी शरारा ये तेरी विचाहा थोड़ी ती भूली में थोड़ी ती दिवानी जहां न कोई आए नहां मुझे बुलाना अकेली मुझे पाके जो राभू में सताना सना ये प्याही तो है मुझे देखके यो तेरा मुस्कुराना नजबे मिलाना यो पल के जुकाना सनम ये प्याही तो है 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 सहपजादे हैं या उड़ गए जी वो बो कोच कहने की जरूरत नहीं मुझे मालूम है मगर राप तक तो वो आही जाएगा तो उससे कह दे ना कि उसके डैडी के एक दोस्त है दीवान महिंदरनाथ उनकी बेटी कल आ रहे है नामे उसका रेनू डॉक्टर है यहां के पास की किसी गाउं में उसकी पोस्टिंग हुई तीन चार दिन वो यहां रहेगी मैं चाहता हूं के वो उससे मिल ले उससे पसंद कर ले ताके दोनों की शादी करवा रहेगा यह तो बहुत बड़ी खुशकबर है अंकल क्यों काका यहां पेटे भगवान का शुक्र है मेरा तो बोज कम हो जाएगा अच्छा फ्लाइट कल बारा बजे की है मैं चाहता हूं के विजे जा कि उसको रसीप करें जैनका क्या प्रियू से निवेडर है कि वे सुरक्षा जाउच की ओर रस्थान खरें अन्यवाश्य टैक्टी यह लोग अभी तक पहुर्चे क्यो नहीं अरे काका अगर कोई गाड़ी गई होती तो आती ना क्या मतलब क्या वो मेरी तो कुस्तमझ में नहीं आ रहा लोग आ गए उनकी गाड़ी नहीं काका यह जेप नहीं किसी और गाड़ी की आवाज है बर्मा कॉटटच यही है? हाँ यही है जी मैं रेनू डिल्ली से आया हूँ अच्छा अच्छा आओ बेटी आओ ड्राइवर साबान रिकालो साबान हलो हलो जी मेरा नम गोपाल है मैं विजे का दोस्त अरे दोस्त क्या यह तो भाईयों से भी बढ़कर है बहुत प्यार करता है विजे से जी विजे है कहाँ जी मुझे नहीं पता मैंने एरपोर्ट पे काफी रहा देखी फिर टैक्सी पकड़के आगए चलो अच्छा किया आप ठगए होंगे नादो के फ्रेश हो जाई यह फिर बात करते है हाँ काका इन्हें समझा दीजिए का अगर अंकल विजे के वाने पूछे तो वो है न हाँ बैटी वो बेचारा विजे जुर किसी काम की वज़े से फस क्या होगा और सुनो आकर विकरम बाबु आए तो उसे यह मत कह देना कि विजे तो में एरपोर्ट लेने नहीं गया था देखिए I'm sorry कि आपको आते ही जूट बोलवा रहे है नहीं कोई बात नहीं वैसे मैं यकीन दिलाता हूँ कि विजे ऐसा है नहीं आपको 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 आपक कि आपके पास माचिस होगी माचिस आपको क्या यहां पनवाडी की दुकान दिखाए दे रही है जब माचिस मांगने चले आए नहीं कई दिरों से यह बिड़ी लेकर घुम रहा हूं इसको जलाना है मेरे पास माचिस नहीं है चलो कोई बात नहीं आपके सिग्रेट से बिड़ी जला लेता हूं मेरे पास सिग्रेट भी नहीं है गलती होगे मुझसे है दरबसल आप इस चोकरे के उपर मुझसे मुझसे लगाए जुके हुए थे तो मैंने सोचा कि आप भी सिग्रेट से लगा रहे होंगे चोकरा मैं खुदा खुदा तेरी शान, आवाज दो कादर खान, निकले जीनत अमान, माप करना खातुन, मैं आपको इस लिबास में देखकर कुछ और ही समझ रहा था, गलती हो गई, जाता हूँ, वाके यह आपके पास माचिस नहीं है, शाराप! खुदाव कर दो कर दो लुज अपे अजय है भगवान के लिए मेम साब चिलाइए मत तरासर मैं ये समझा ये मेरा घर है इल्कुल ऐसा ही था मैं अपना घर समझ के अंदर आया था वैसे ये आप ही का घर है वेजे साब अरे ये तो वाकि हमारा घर है ये निया अशिकार कोने बे डॉक्टर रेनू तो आप है डॉक्टर रेनू इतनी रात गये इस खिड़की से अंदर आने की बज़े है भी आप है जी मैं समझी नहीं कहां चली तही थी आप अरे कहां कहां नहीं ढूंडा मैंने हैपोर्ट पे थूणडास टुम्ट्ट के सीट्स पे ढूंडा प्लेन के कैबिन में ढूंडा व्लेगाव सब समझ में आगी तु क्या समझा बें अरे डू समझ कर मैंने दो-तीन लड़केों को पकड़ भी लिया थाकिता तो कीबच घार बैत कि बहु keywords तुम्हें क्या जवाब देता? पर मैंने तो बहुत इंतिजार किया, फिर टैक्सी लेके आगई. चलिया आप आ तो कहीं? सुबह का भूला अगर शाम को घर वापस आजाए, तो इसे भूला नहीं कहता. किसकी बात कर रविजय है? तु अपनी बक्वास बंद कर, गोपाल, मेरी आँखों के सामने बें तक प्लेंस घूम रहे हैं. वैसे मैं रात की 11 बुजे तक आप के लिए इंत्सार करता है. वैसे हैं, रात को प्लें नाइंड कहता है नहीं? गुद नाइट, गोपाल. गुद नाइट, गुद लग. बाद वे, डॉक्टर रेनु, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई और मन को चैन भी मिला. Anyway, आपने सुबह से कुछ खाया कि अभी तक भूगी. बेटी, एक पीस और खालो. ने, ने, काका बहुत खाली अपी. अरे, रेनु, बिटिया, अगर इतनी डाइटिंग करोगी, तो हम दिवान साब को क्या जवाब देंगे? जी, बापा, जानते हैं, मैं ज्यादा नहीं खाती. अच्छा, ये बताओ, कैसा लगा तुम्हे हमारा शहर? अंकल अभी देखा का है? अराम से खाओ, बिटे, कहीं जाने की जल्दी है? अच्छी अंकल शिकार पर जाना है. का है का शिकार? अभी तक डिसाइड नहीं किया. जहां भी जाओ, रेनु बिटिया को अपने साथ जरूर ली जाओ. क्या हुआ? हुआ कुछ. अरे, इसको हमेशे अथी जल्दी क्यों लगी रहती है? अंकल अच के शिकार कमें जल्दी जाना पड़ता है. मर गए. सीमा. हाई. मुझे. मुझे. इसकी. मुझे. बाद में नहीं है तरह लाव यार. देख, तु सीमा को भूल जाओ रेनु से शादी कर ले. कॉपाल, मैं शिर्फ सीमा से शादी करूँगा. अकल से काम ले यार. रेनु में क्या खराबी है? पड़ी लिखी है, डॉक्टर है खराबी यह कि मैं उसे प्यार नहीं करता कोई पागल ही होगा जो डॉक्टर के साथ शादी करेगा रात को अचानक घंटी बजी और वो गई किसी मरीज के पास तुम बैठरो उल्लू की तरह जख मारो प्यार से उसकी तरफ हाथ बढ़ाए तो नब्स देखने लगेगी दिल पर हाथ रगा तो दिल का दारा समझ कर हॉस्पिटल में भढ़ती कर देगी मुह खोला थमामेटर अंदर और पता नहीं मूर खराब हो गया तो कहां कहां इंजेक्शन ठोक देगी भगवाज बंद कर वेजे सीमा कुछ दिनों के बाद चली जाएगी उसके बाद सीमा के इश्क का बुखार उतारने के लिए आपको नई शिकार के लिए फिसलेंगे है ना नई यार गोपाल ये मेरी जिन्दगी का असली और आखरी प्यार है शिकार में और फिर जिस लड़की को मेरी यार गोपाल ने चुना हो उससे मैं प्यार ना करूँ क्या ये मुम्किन है अरे चला गया है ए भगवान उस गधे के नसीर में भी कोई लड़की लिखी होगी कहीं तो होगी मिला दे उसको भी इससे तर्मेड़क तंस का क्या है लो है कोपाल हुआ पुचिस, तर्श से क्या तो है युआ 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 है युआ है युआ है चलिए तहां जहां आपका दिल चाहे क्या हुआ बेनु क्या बात है, बोलो I'm in love मैं बहुत प्यार करता हूँ उसके बिना मैं जी नहीं सकता मैं सीमा के बिना मर जाऊं मेरे तुम तो खुश किसमत हो तुम्हे किसी की मौपन मिली तुम्हे तो खुश होना चाहिए मेरी मादब परो फ्लीज ठीक है, मैं अजी अंकल से कह जिती हूँ अजी नहीं, अभी अंकल से कुश मत कहना मौका आने पर मैं बता दूँ ओकी तुमने मेरी जिंदगी की बहुत बड़ी उल्चंतू करें यह अहसान में जीदी अहसान नहीं, मेरा फर्द है तु प्यार करने वालों को मिलाने से बड़ी खुशी कौन से होगी अचा पहले अपनी सीमा से तो मिलाओ हम भी तो देखें कौन खुश नसीब है वो रेली, तुम सीमा से मिलना चाहती हो हाँ, क्यों नहीं तो चले I'm sorry रेनू, यह सीमा मेरी जिंदगी, मेरी जान और मेरी खुशी अच्छी है न? बहुत सुन्दर और सीमा, यह मेरी तोस्स रेनू I'm sorry, डॉक्टर रेनू दीवान बहुत खुशी तुमसे मिलकर सीमा मुझे भी अगर जिंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी मैं चलती हूँ मैं आपको छोड़ देता हूँ? यकीन मानो, सीमा तनाई में जब तुम मेरे पास नहीं होती तो यह फूल मुझे हमेशा तुम्हारी याद दे रहता है तुम मेरे वाता है तो यह वीज़ देता है यह घीज़ खिर ड्हारी यह यह तो फिर दो बाई यह तुम मेरे अच्छी यह अच्छी तुम यह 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 इढ आप कबसे खड़ी हैं थोड़ी देर हुई बहुत अच्छे आठिस्ट है आप बस योई कुछ रंग बिखेर देता हूं कोरे कागस के सीने पर एक कलाकार की कलपना हमेशा के लिए मर हो जाती है पर एक बात समझ में नहीं आई वो कौन से यह अर्थी और डोली दो अलग-अल जिन्दगी और मौत, रात और दिन, गम और खुशी यह सब एक साथ जुड़े हुएं जिन्दगी के हार में एक साथ पर रोई हुए है ना आप हमेशा तो ऐसे नहीं होते कैसे इतने सीरियस शायद कुछ लमों के लिए अपना मुकट पहनना भूल गया था कितना फर्क है विजे में और आप हुए वो कैसा आप इतने गंभीर, सीरियस और वो कितने चंचल, शरारती बिलकुल आपके इस तस्वीर की तरह अलग-अलग होते हुए भी एक साथ अच्छा ये बिताईए इतने मुक्तिलिफ मिजज होते हैं भी आपकी दोस्ती कैसे हुई हमारी दोस्ती ये भी एक अजीब इत्तफाक है चार साल पहले मैं शहर में नया था, भूख लगी थी, एक रेस्टरान में दाखिल हुआ जहांबे विजे साहब पहले से मौजूद थे झाल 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 आड़ाओे शाना रवाओे! आड़ाओे! एली देने आए. में अथने प्हां भी में बत्सक्रशien बहेलत है एए मिस्टर यह सिक्रट बुझाओ कहां बुझाओ भाज साब यहां कोई आश्टे नहीं है मेरे सिर पे आपके सर पर? आप तो कोई प्राब्लम तो नहीं होगी कहीं आपका सर गंदा तो नहीं हो जाएगा मुझे तो कोई प्राब्लम नहीं लेकिन आपको प्राब्लम जरूर हो जाएगी मुझे भी कोई प्राब्लम नहीं मुझे पृट्चाओ! आप एत कि अपने को शारा समस्ता है क्या अरे तू किस टाइब को अंसा है जाने यार तू सामिज का में मार का रहा हूँ अरे कुछ कर जाने देने तू इसका बाबा लगता है क्या थैंक यू मार डालूंगा तुरह को छौलूंगा नहीं रहाए हुँँ रख पुट हुँ हुँँप кажд्ग रह Keğ ह spend अरे ये तो सला बक्सर है यार ये तो सला टाजम है अरे शुकर करो कि तुम्हारी नादानी के वेज़े से जान नहींगा इस बेचारे की अगर इसे कुछ हो जाता ना तो जिन्दगी भर जेने बैटके चक्के पीसते हुआए नाम रोशोन गरते अबने मा बाप का कहां का रेने वाला है किसका बेटा है कितने परिशान हो रहों गे भरवाले भूश आ गया तुम्हे अब इससे पहले कि तुम किसी हिंदी फिल्म की हेरो की की तरह पूछ ओगए चिए मैं कहा हूँ, मैं तुम्हें बताता हूँ. मेरी वज़े से तुम यहां तक पहुंचे. भीक हो जाओ, तो जो सजा चाहे दे देना. हाँ, लेकिन सबसे पहले यह बताओ, कि तुम्हारा इस शहर में कोई रिष्टदार है, जिसे हम खबर कर सकते हैं. रिष्टदार, मेरा यह दुनिया में कोई नहीं है, मैं अजने भी हूँ. तुम्हारा कोई नहीं है? नहीं. सुना काका, जूट बोलता है यह इनसान, अरे जिसकी रगों में विजय वर्मा का खून भेरा हो, कहता है कि वो दुनिया में अकेला है, उसका कोई रिष्टदार नहीं है. हाँ, बेटा, इस नहीं गलती भी की, और तुम्हारी जान बचाने के लिए अपना खून भी दिया. तुमने मुझे अपना खून दिया? हाँ, बहई, कम से कम मैं यह तो कह पाऊंगा, कि मेरा भी किसी के साथ खून का रिष्टा है. काका? हाँ, बेटा. हमारा यह अजनभी ठीक हो जाए, तो इससे इसका घर दिखा लिए. यह घर? मेरा नावकर भी मेरा है. सबसे बहुत सारा प्यार मिला. कितनी अजीब बात हाना, रेनो. कल तक जो मेरा कुछ नहीं था, वो आज मेरा सब कुछ है. अगवान करें, तुम दोनों की दोस्ती हमेशा फूलों की तरह महगती रहे. यह चारों तरफ पहले हुए फूल देख रही हो? लेकिन कोई भी फूल, मेरे इस फूल से जादा फूल से रहती है. छूट, तुम्हारी किसी भी बात पर यकीन करने को मन नहीं करता. अच्छा, तो फेर जो मन करता है, आब वो ही करें. भाई साब, अरे माचिस नहीं है हमारे पास, भगवान के लिए हमारा सिचा छोड़ दे. एक माचिस की तीली के लिए इतना चिलाने की क्या जरूरत है? नहीं है माचिस तो ना सही, मैं अपनी बीडी कहीं और जला लूँगा. कहीं कुछ दाल में काला है. Come on. काका, क्रेपट हो गई. आगर बेचे पुछे मैं का था, सो रहा था, सर में दर्द हो रहा था, और कहीं गई नहीं? Please, sorry. सो रहा था, जाग रहा था, सर में दर्द था. क्या हो गया इसको? काका, किदर है गोपाल? वो वो उपर सो रहा है बेट, दर्द के बारे सर पटा जा रहा था, तो अभी बाम लगा क्या है? बाम? उसको बाम की जरुएट ने, उसको बाम की जरुएट है. हुआ क्या बेटे? काका, आज आप बिलकुल दखल नहीं देंगे, मैं उसकी ऐसी हजामत करूँगा कि वसाला सारी जिंदगी याद रखेगा. अभी सुख तो, यह बगवान ही क्या हो रहा है? बाम लगा के सोया, मैं तेरे को दिखाता हूँ. विजे, विजे, मुझे कुछ दिखाने देल, विजे. अब दिखाय दिया? हाँ. लेकिन तुझे क्या हुआ? मेरी जिंदी के बरबाद कर दिया और पुछता है क्या हुआ? क्या बात है? अब अब बात के बच्चे, मैंने तेरा क्या विगा रहा था? देख, वैसे ही मुझे थोड़ा सा ही वक्त मिलता है सीमा से मिलने के लिए. जब भी मैं प्यार से उसके नजदीक जाने लगता हूँ, तो तेरा साला किराई का टटू पीच में आ जाता है और कहता है, आपके पास माचिस है? क्या राख्षा? पागल तू ने किया, पागल तेरी मा, तेरी माचिस ने किया. मेरी बात तो सुन यार. तु अपने आपको समझता क्या है बे? दूसके रक्षा कर रहा था यार. रक्षा? किसकी? बिचारी सीमा की. तूसे बचा रहा था मैं. तो क्या मैं कोई राक्षश हूँ? और तूसारा सत्यवन अपने आपको भगवान समझता है? देख, जब बात किसी बिचारी की इच्चे तक आजागी ना, तो भगवान बनके सामने ख़़ा जोंगा मैं. ओके देन. ठीके बेटा, चत्रंज तुने बिचाई है, मोहने तुने रखे और चाल भी तेरी है. देख दे, कौन किसको मात देता है. मैं तेरे को सौका भाव देता, बोल कितना लगाता है. देख, अपने उकाद सौकी तो नहीं है, पचाई से तो बोल. डाल. देख दे, कौन किसका उस्ताद है. सीमा. ये कोई वक्त है आने का? I'm really sorry. मैं माचिस खरीद ने गया था, देर हो गई. माचिस? किसली है? पता नहीं कब इसकी जूरत पड़ जाए? विजय, तुम्हें वक्त का बिलकुल ऐसास नहीं है. तुम जानते हो कि मैं दो दिन में चली जाओंगी. और अभी तद तद तुमने कोई फैसला नहीं किया है, न? आहा, खलत सोचा है तुमने. लेकिन हम कहा जा रहे हैं? अमर होने के लिए. क्या? यस्सी मा, हम मरने जा रहे हैं. वाच्ट? सीरे चलाओ, सीरे चलाओ. विजय, गो अलवगव बिजय, गो तुम्हेव! क्या जोव, प्याव! पिजय, अन्याव्ग! कभी तुसी रहा करो विजय, हर बक मज़ाख, हर बक शरारत जिंदगी खुद एक शरारत का नाम है सीमा मैं एक ऐसा शख्स हूँ कि अपने शादी के मंड़ पर भी कोई ना कोई शरारत करता रहूँगा मैं तुम्हे वहाँ भी चैन से नहीं बटने दूँगा जानती हो मैं क्या करूँगा? नाराज हो गई तुम मुझ फेर लेती हो तो ऐसा लगता जैसे जिंदगी रूट गई हो भगवान ना करे अगर वाकी तुम मुझ से रूट गई तो मैं मर जाओंगा ऐसी बाते मत करना तुम क्या समझते हो सीमा कि तुम्हारे जाने से मैं खुश हूँ? अरे मैं तो यूही मजाख मजाख में अपने आपको बहलाने की कोशिश कर दा था सीमा मैं तुम्हारी कसम खाकर कहता हूँ मैं तुम्हारे बिना जी नहीं पाऊँ और मैं जल से जल तुम्हारे डैटी से मिलकर तुम्हें हमेशा के लिए मांगो, हमेशा के लिए सीम्हाख delivery बाइ साथ– तम? यह लो माचिस का बंडल और मेरा पीछा छोड़ो माचिस, बंडल? माचिस का बंडल रहे हो मुझे? उस बदनसीब इनसान को जिसको कल तक कोई माचिस की तीली तक नहीं देता था देखा प्रभू, कैसी है तेरी नीला करदियाने मेरा विश्वास गिला यह ज्यादा बकवास मत कर यह माचिस का बंडल ले और फूड जाए यहांसे मेरे जखमों पर नमक मत शिरको ओन एक इंसान तेरी वज़े से मेरी बीडी पीने की आदत छुड गई अब मुझे माचिस की ज़रूरत नहीं रहिए तो फिर कौन सी ज़रूरत तुझे यहां तक लेकर आए बे मुझे वक्त पुछना है आपके पास घड़ी है चलती है ने इसलिए कहती हूं सीमा अक्सर ऐसा ही होता है इस उमर में लड़का लड़की मिलते हैं एक दूसरे को पसंद करते हैं और जब दूर होते हैं तो एक दूसरे को भूल जाते हैं किसी के लिए यह मुलाकात एक तमाश्या एक खेल होता है और किसी की जान का रोग बन जाता है वो मुझे से शादी करना चाहता है उसने अपने माता पिता से तुमें मिलवाया होगा जी विजे का इस दुनिया में कोई नहीं है मैं मंबई जाके अपने पापा से बात करूँगी और मामी से जी मामी तो मुझे बच्पन में छोड़ कर भगवान के पास अपनी शादी में इन्वाइट करना हमें मत भूलना चल विजेड घर चले अभी नहीं गोपाल यार तू क्यों देवदास पना हुआ है तेरी कहानी को दियन लग चुका है सीमा जारी और अब तरह ये नाटक देखने वाला है कोई नहीं ये नाटक नहीं है गोपाल तू समझ क्यों नहीं रहा अगर सीमा चले गई तो सब कुछ खत्म हो जाए कुछ खतम नहीं होगा विचे ये पंची उड़ जाएंगे तो और नहीं आजाएंगे जिंदीगी खतम नहीं होगी नहीं जिंदीगी शुरू कर विजे ر coração आज भी तेरी राय देख रह Championships नहीं गोपाल मुझे शुख की नहीं मुझे सीमा की जुरूत है का अगर सीमा नहीं होगी तो मेरी जिंदीगी मौत से भी बत्तर होगी तेरी कसम", गोपाल मैं सीमा से वाकी प्यार करता हूँ, मेरा यकीन कर यकीन किया विजय, तो फिर देर किस बात की है, सीमा वे तक याई है जा, जिन्दगी के हर पल को समेट ले अपनी छोली में मुझे खत लिखना, मुझे खत लिखना, मैं तुम्हारे खत की रहा देखूगा जी कहिए, विजय से कहिएगा के उसकी पसंद हमें बहुत पसंद आए थीमा बहुत अच्छी लड़की है, और अब देर ना करे, और शादी का पहला कार्ड मुझे भेजे आप से मिलकर बहुत खुशी हूँ, मैं चलूँ पाई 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 कोई ख़रो, एक मिनिट, मेरा कोई ख़त? मैं बाई जी आपका कोई ख़त नहीं है, ख़त होता तो मैं खुद महाचा देता कोई ख़त नहीं आएगा विजे, अपने आपको धोका मत दे, सीमा ने तेरे साथ मजाग किया है नहीं यार, कोई किसी के साथ ऐसा मजाग थोड़ी ही करता है क्यों, तुने क्या किया जिन्दगी भर, जूटे नाम, जूटे अड्रेस, जूटा प्यार, जूटे वादे बस, कुपाल, ऐसी बद्धुआ मत दे गार कोई करत नहीं आएगा विजे, अपने आपको धोका मत दे, सीमा ने तेरे साथ मजाग किया है क्यों, तुने क्या किया जिन्दगी भर, जूटे नाम, जूटे अड्रेस, जूटा प्यार, जूटे वादे मादवे सपना कांता कोपाल, बेटे यह चिठी आई है जी शुक्रिया ज़रूर किसी नए शिकार का खत होगा हम भी तो देखें मेरे प्यारे विचे सिमा बहुत दिनों के बाद खत लिख रही है चांती हूँ नाराज होगे क्या करो पापा से बात करने की इमत ही नहीं हुई खत लिखकर सारी बात बता दी और फिर खुशकबरी पापा मान गये बल्के वो तुम्हें मिलने आने वाले थे पर बिमारी की वज़े से नहीं आ सके खेर वो तुमसे मिलने आ रहे हैं 26 तारिक और उसी फ्लैट से वापस उन्हें मेरी पसंद पर कोई इतराज नहीं है बलकि उन्होंने अपनी तरफ से पूरी तयारी भी कर ली है शादी का मुहरत तक निकल वा लिया है इस महने की तीस तारिक एपट पॉच जाना वही सफिद रंग का सूट बेंकर डाड़ी पैचान जाएंगे और देखो प्लीज मेरे पापा के सामने कोई शरारत मत करना वो दिल की मरीज है प्यार के साथ तुम्हारी सिर्फ तुम्हा सबर्की अब देख ने तुझे क्या सप्राइज देता हूँ एंदेशन प्लीज फ्लाइट आईने एला इसफोर्ट यहारा आर। अच्छीडू में मली जानू जानुटू मिस्टर विजेवर्मा जी खन्ना साब हाँ और तुम जी मैं विजेवर्मा देखा हमने तुम्हें कितनी जल्दी पहचान लिया हमारी बेटी की चोईस बहुत अच्छी है जैसा उसने कहा था तुम बिल्कुल वैसे ही निकले मैंने तो इस रिष्टे के लिए तुम्हें देखे बिना ही हां कर दी थी जीते रहो जीते रहो बेटा अंकर काश मेरी भी माबाब होते तो आज ऐसा क्यों कहते हो बेटा अगर सीमा हमारी बेटी लगती है तो तुम भी हमारी कुछ लगे ना जी उसका ख़त तो तुम्हें मिल गया होगा जी हां हमने शादी की तारीक पक्की कर दिये तुम्हें कोई एतरास्त नहीं जी नहीं अंकर तो पर ठीक है जल्दी से बारात लेकर आ जाओ और अपनी आमालत ले जाओ गुड लग अच्छ जी अच्छ गुड लुक Mr. Vijay Parma जी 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 ये क्या हल बना रखत अब तो ठीक है ना? मैं ठीक मेरा कोई खत आया गुपाल हाँ आया तो था एक खत बंबे से बंबे से? मेरी सिमा का खत आया? नहीं एक इंटेव्यू के लिए इंटेव्यू? हाँ, जॉब की अप्लिकेशन दी थी तो क्या तु अभी नौक्री करेगा? मुझे अभी तक गहर समझ रहा है? नहीं, ऐसी बात नहीं है विजए तो फिर क्या बात है, गोपाल? क्या ये सारी जाइदाद, ये कारोबार सिर्फ मेरा है? क्या हम दोनों अलग है? ठीक है, मैं अपने खून से सब कुछ तेरे नाम लिख देता हूँ और क्या लिखेगा अपने खून से? मेरी तकदिर तो बहुत पहले अपने खून से लिख चुका है और करदार मत बना मुझे तो औरों की तरह मुझे छोड़ कर क्यों जा रहा है यार? अरे पगले चंद दिनों की तो बात है और वैसे भी नौकरी का तुसे भाना है मैंने सोचा इसी भान एक पेंटिंग एग्जेबिशन भी देखा हूँ ओ, गुड, तो कब जा रहा है तू? 29 तारीक बंबे यार गोपाल, सीमा भी बंबे में रहती है इत्वाक से अगर तुम उसे मिलो तो उसे जरूर कहना कि मैं आज भी उसके ख़त की रहा देख रहा हूँ अगर मिली ते जरूर कहूंगा थैंक्स शुश झाल कुछ नहीं पापा कुछ नहीं पापा अरे ग्लास पानी लाना फॉरण पापा क्या हो आपको आप ठीक तो हो बिल्कुल ठीक हो बैठा बिल्कुल ठीक हो एक मिनिट कुछ नहीं हो अरे इसे क्या हुआ कुछ नहीं हो बस यह चक्कर सा आ गया था बिल्कुल ठीक हो मैं आँ, वो मैं देखता हूँ, तुरह बेटे मेरा बैक तो मंगवा ना? तुम भी जब देखो बच्चों कितना बस। बच्चा मैंने बच्चे तुम बन रहे हो। मेरे होते वह तुम्हें काम करोगे क्या ज़रूरत है? तुम कितना काम करोगे? क्यों नहीं करूँगा तुम के समझते हूँ वो सिर्फ तुमारी बेटी है मेरी नहीं देखो सीधी तरह आराम से बैटो वरना हस्पिताल बिजवा दूगा और बारात वगएर का सब इंसब कौन लेकर अरे बारात का सारा बंदोबस्त हो चुका है तुम क्यों फिकर कर रहा ह और फूल फूल जवाही राजा को फूलो से लाद दूगा तुदेख तो साइए यार परता बंजय हमारी आन्या कर फेसरे उन्या कंपीं याद आप्परीफर जा गिर नवाल प्रामी थीवर्दी आपन से घाक फिरेंगें आपिंगार्णी ने धातके जोबरेसे ने तन मेले तेंगें कि विद्शा आप्परीपरीटी को आप जो जो आप्धारेसे ने लिए दू मैं एक ऐसा शख्स हूँ कि आपने शादी के मंड़ पर भी कोई ना कोई शरारत करता रहूँगा मैं तुम्हे वहाँ भी चैन से नहीं बैठने दूँगा जानती हो मैं क्या करूँगा क्या बात है बेटा कुछ परिशान से लग रहा है तुम्हा पता नहीं काका कुछ अचीप सा मैं सुसूर दरसल बेटे तु गोपाल के बिना उदास रहने लगा है शाहिद भगवान कर एक गोपाल ठीक हो अंगर जाओ दूलेगा जाओ आपका इंतिजार कर रही है जाए जवाब नहीं विजय वर्मा की पसंद का तुम्ह यहां विजय का है विजय यहां से बहुत दूर अपने घर में मैं जानती हूँ कि आप मजाग कर रहें यह जरूर विजय की कोई नहीं शरावत है मुझे यकीन था कि वो कोई न कोई शरावत करेगा है ना हुह सुहाग रात कुछ दूरन के कम्रे में दर्वाशा बंद करके सिर्फ उसका पती ही जाता है सीमा ठीका कोई दोस्त नहीं दूरन के सहेलियां और रिष्तिदार सिर्फ दूले को यह दुलन के कम्रे का रश्ता देखाते हैं किसी गहर को नहीं है ना सीमा अगनी के गिर्द फेरे सिर्फ दुला और दुलन लेते हैं दुले का कोई दोस नहीं नहीं सुहाग राथ तो दुले की होती है किसी और की नहीं नहीं यह जूट है मेरी शादी विजा से हुई है तुम्हारी शादी मुझ से हुई है अगनी के गिर फेरे मैंने लिये थे विजे ने नहीं, सफेर सूट पेंके मैं गया सा तुम्हारे पापा से मिलने विजे नहीं, उन्होंने आशिरवाद भी मुझे दिया विजे को नहीं, तो मेरी पत्नी हो सीमा विजे के नहीं, लेकिन मैं तुम्हारे मानने न मानने से क्या क्योंकि समाज हमारे रिष्टेदार हमारे जानने वालों की नजरों में हम दुनों पती-पत्नी है भगवान के लिए ऐसा मत कहना क्या बिगाड़ है मैंने तुम्हारा क्यों मेरे साथ यह जुम किया तुम तो जानते थे न कि मैं विजय से प्यार करती हूँ तुमसे तो मेरा कोई तालुक भी नहीं था सिवाए उस इज़त के जो मैंने विजय का दोस्त और भाई समझ कर दी थी क्यों मेरी जिंदगी बरबाद कर दे तुमने गोपाल क्यों काश मैने तुम्हारा चेहरा देख लिया होता मैं समझती थी कि मैं विजय के दार फेरी ले रही हूँ क्या कर दिया तुमने गोपाल क्या कर दिया तुमने तुम बहुत ठक गई होगी खामका एक्साइटिड हो रही हूँ यह सब आते करने के लिए तो सारे जिंदगी पड़ी है सोचाओ क्या करके लुमने । पुमने लिक रज़ हो भाबगी हुआ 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 है कि देखो मेरी बात आखरी बार कान खोल कर सुन लो तुम्हारे लिए किसी किसम की एक्साइटमेंट भी अच्छी नहीं चाहे वो अच्छी खबर मिलने से हो या फिर बुरी है अपना ख्यार रखो यार अब क्या खायर रखना है अरे मैं तो एहसान मंद हूँ इस दिल का कि अब तक धड़क रहा है कम से कम बेटी की शादी तक तो साथ दिया इसने अब कोई गम नहीं बस कुछ दिन और जी सका तो सब कुछ छोड़ चाल के तीरत यात्रा पर निकल जाओंगा अपना सब कुछ बेटी और दामाद के नाम करके हाँ वही विजे सब ठीक है तो चल्दी आजा यार यहां के लिए मन नहीं लगा आ जाओंगा नौकरी वाकरी का चक्कर छोड़ दिया है लेकिन क्या हुआ एक लड़की पसंद आ गई क्या लड़की और पसंद मुझे यकीन नहीं हो रहा यार तु गोपाली बोल रहा है न कोई रॉंग नमर तो नहीं लगया अरे हाँ गोपाली बोल रहा हूं तु मेरी तरह बेवकूफ मत बनना लड़की का अता-पता ढूंड लेना ठीक है वेर सब्सक्राइब मैंने बात भी कर ली और शादी दूर क्या भखवास कर रहा है तूब दोस्तों के साथ मज़ा मज़ाक नहीं कर रहा हूं विजये मैं अगिकट बता रहा है हा मेरी कसम तिरी कसम ओम घृपाल तुने शादी कर ली काका चली से समान बांद टो शादी कर ली हुआ तो सही, देखना क्या रिसेप्शन होगी तेरी ठीक है विजय, तैयार है न? ओके बाई अरे, क्या हुआ हमारी लाडली बिटिया को, रो रही है बेटिया तो परायधन होती है उन्हें तो एक न एक दिन अपने घर जाना ही पड़ता है अरे, तुझे तो खुश होना चाहिए तुझे मन चाहा पती मिला अब तो भगवान से बस एक ही प्रात्ना है तुझे इस जिंदगी की सारी खुशियां दे दे पापा, आपकी तब यह ठीक नहीं है न? वरना मैं आपको आपको छोड़के जाने का मन नहीं कर रहा इसका वैसे मैं राद बर समझाता रहा कि आपको साथ ले चले लेकिन समझती नहीं अरे बेटा, मैं कहां बोज बनकर चलूँगा तुम्हारे साथ आप इसे कैसे समझाएं तु क्यों चिंता करती है सब नौकर चाकर है ना, कपूर है बलकि कपूर और मैंने तो साथ में तीरत जाने का फैसला किया है निकल जाएंगे हम कुछी दिनों में बस एक फर्स था कि तेरी शादी हो जाए सो हो गई? अब क्या है, जिंदगी के सब मकसद पूरे हो गए अरे हाँ बेटा, तुम्हारे टिकेट आ गए है चाहता तो था कि कुछ रोज रोक लो तुम्हें लेकिन जानता हूं काम छोड़कर आयो कल सुबह दस बज़े की फ्लाइट है देख, तू सुनना पहले, सुन फूल यहां से लेकर वहां तक लगाओ मेरा दोस्त गोपाल आ रहा है, जल्दी करो अरे सुन तो आप लोग बाते ही करेंगे, काम भी करेंगे जल्दी करो, अरे तू भी जल्दी कर यार आप लोग क्या कर रहा है भूल लगा रहा है अरे बेटा, तू तो पी ले तू जा अरे तु खुद पीले यार, तु जा, वहाँ जाकर पी अरे बेटा, तु कुछ और तो खा ले काका गोपाल को आने तो सब मिल कर खाएंगे बड़ा जिद्धी है अकेला सिंग, मैं यह टोक्री लेकर तेरे सर पे मारूँगा मैंने बोला कहा रखने को क एकेल, अट, ले जा तु समप काका की दबजे कीया, दो बजे की लेक तो नहीं है, नहीं बिलकुर नहीं सेई टैम पर है समझ में नहीं रहा, उसे मुझे आपुर के नहीं बुलाए काका के सारी तैयारियां हो गई होगी होगी, भणे का सारह इंसाम हो valeur है दो बज़े हैं दो काका मैंने वो जो दो एकी टाइप की सूस मंगाय थे वो आ गए अरे बिटा आ गए उपर रखे हैं मेहमालों को तो खबर कर दी अरे सब को खबर कर दी सब को फोन भी कर दी है बस ओके ट्राइक का टाइम तो हो गया गाड़ी गई की नहीं एपर्ट गाड़ी भी गई सब कुछ हो गया तु हमें भी परिशान कर रहा है खुद भी परिशान हो रहा है तु अराब कर बस जा अरे आराम हराम है काका लेकिन एक बात मुझे समझ में नहीं है क्या गोपाल ने मुझे एपर क्यों नहीं बुलाए अब ये बाते तुम दोने जानों मुझे नहीं मालूं आ गया मुझे अभी तक यकीन नहीं हो रहा कि तुमने शादी कर ली गोपाल और शादी पत्थर जैसा इंसान पिगल जाएगा ये तो चमतकार है अरे यार हम भी तो देखें उस चांद को किस ने सूरज बनकर हमारे दोस्त को मौम की तरा पिगला दिया या नहीं है तो अंदे चल के देख क्यों भाव खा रहा है क्या जिस सूरज ने तेरे पत्थर जैसे दोस्त को पिगला कर मौम का बना दिया सोच उसकी रोश्णी में इस मौम की पुतली की क्या हलत होगी भाव बनके भाव से उड़ियाएगा तू चल तू अंदे चल के देख ताकि कुछ संभालने वाला तो हो तुझे आई ना आईये आईये कर दाखिल होने से पहले क्या क्या रस्मे होती है यह तो मुझे पता नहीं लेकिन शायद भगवान के आश्रवाद से बड़ी है और कोई रस्म नहीं चल चल तू अंदर चाब चल एक मिनिट आईये आईये भगवान को परणाम करें चली तेक कोपाल मैंने तेरी खातिर घर को क्या सजाया है मैंने सुचा कि आज तू आएगा तो मैं बहुत जगणूँगा तेरे साथ पिर यह सुचकर माप कर दिया कि आज दी लेकिन तू भी कमाल करता यार शादी कर लिए किसी को खबर तक नहीं दी दोस्त भाई यार किसी को नहीं बताया चट मंगनी और पट दिया अरे यार तुमने इन्हें मेरे बार में कुछ बताया भी कि नहीं सोशी होंगी कि पतानी कौन इतनी देर से बे मकसद बखवास कर रहा है चुप होने का नहाम ही नहीं ले रहा और अब मैं चुप भी कैसे रहूँ ऐसे खुशी के मौके पर अरे मेरा बस चले तुम्हें दुनिया को चिलना के बता दू के मेरे दोस्त की शादी हुई है नहीं नहीं अब यह आपका कमरा नहीं मेरा है और मेरा कमरा आप लोगों का है अबे मेरा मूग क्या देख रहा है चलना यार और वैसे भी मुझे केले को इतने बड़े कमरे की क्या जरूत है दुले साब मैंने आपके लिए क्या सप्राइस तयार किया है जरा चल के देखे तुसे विजे तुने तो नक्षाई बदल लिया कमरे का यह तो पता नहीं, तुझे अच्छा लगा? अगर किसी चीज की कमी हो, तो क्या देना? नहीं विजे, सब ठीक है अरे यार, इन्हें बैठने के लिए तो क्या? बैठे ना अरे कोपाल, अब तो दिखा दे चाहरा अपनी दुलन का हटा दे घुट इतना हग तो तुझे भी है, जा एक काम तु खोदी कर ले मैं? हटा दू? तु माइंड तो नहीं करेगा? बिलकुल नहीं, लेकिन ज़रा संभाल कर फिर ये ना कहना कि हमें ख़बर नहीं हुई मेरा नाम विजे है, गोपाल ने बताया होगा वो मेरा दोस्त भी है और भाई भी तो इस नाते मैं भी आपका कुछ लगा अफसोस सिरफ एक बात का है काश इस घर में कोई औरत होती, मा, बहन या भाबी तो वो आपके आने पर तमाम रस्में पूरी करती, जो मैंने ही कर पाए खेर, ये तो मेरी बदकिसमती है और गोपाल की लेकिन एक बात की खुशी है, जब मेरी शादी होगी, तो मेरी रस्में पूरी करने के लिए कोई तो होगा आप बुजर्गों से सुना था कि जब नई दुलन घर में दाखिल होती है, तो घर वाले उस लक्षमी को घर की चाबियां सौंक देते मैंने भी अचाबियां इखटी कियां, पथा नहीं कौन सी चाबिय कहां लगती है, आप इनके ताले खुद ही तलाश कर लीजिए क्यूंकि आज से आप ही इस घर की मालकीन है आपके हुकम से यहां दिन होगा, आपके हुकम से यहां रात होगी आपके हुकम के बिना वर्मा कौटिश का एक पत्ता तक नहीं लेगा आप मलिका बन कर राज करेंगी और मैं आपका खुलाम क्यूंकि आप गोपाल की पत्नी है और गोपाल मेरा भाई है इसलिए मैं यह हक रखता हूँ कि आज आपका यह घूंगट उठाकर देखू कि मेरा यार गोपाल सुरज को लाल चोड़े में खैद करके कैसे लाया है अरे इडियट यह था वो सुरज जिसे तु लेकर आया है मेरे लिए मुझसे मजाग किया नौकरी का जूटमूट का बहाना किया मेरे लिए जिमा इसे कहते हैं दोस्ती और इसे कहते हैं यारी तेखा कहां से तलाश करके लाया है तुम्हे मैं तो सोचता था कि मेरे गम और मेरे जखमों का किसी को एसास नहीं अरे मैं तो कर्जदार हो गया हूँ अपने यार की यारी का तु महाने को पार इतना एसास था तुझे मेरे दर्द का जिमा ये इनसान नहीं इनसान के रूप में देवता है अरे इसके चरन चुवो इसकी पूजा करो तु तो अपना भी गुरु निकला यार तुने मुझे माद ले दी अब मैं जिन्दगी में तुझ से कोई शर्ट नहीं लगाऊंगा तुने मुझे हरा दिया दोस्त सीमा को मेरे पास लाकर सीमा को मैं तेरी ले नहीं अपने ले लाया हूँ सीमा तेरी पत्नी नहीं मेरी पत्नी है नाटक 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 अब तो कुछ भी बोल गोपाल विजय सच्चाई समझ गया सच्चाई कि जिस आयने में तो अपनी महबत को तलाश कर रहा है वो एक फरेभ है अगर तुझे मेरी बात पर अकीन नहीं तो सीमा से पूछ ले वो किस की पत्नी है तेरी या मेरी सीमा बता दो इसे सीमा नहीं यह चूट है सीमा कह दो कि तुम दोरहना मजाग किया है कह दो कि तुम सिर्फ मेरी हो सीमा नहीं मैं गुपा की पत्नी हूँ पूट मुझे भ्या कर लाया है विजय क्या हो तुझे कुछ नहीं मैं नहीं जानता तुम सीमा से इतना प्यार करता है मुझे लगा कि तेरा कोई खेल है और सीमा मुझे पसंद आ गई उसका दिल तूटनी से पहले मैंने उसे शादी कर ली देख कलती मेरी है और मैं अब भी औरी सीवा तुसे तलाग नहीं यार तुने जो कुछ भी किया ठीक किया मैं तो मसा कर रहा था मैं तो मसा कर रहा था खुट लाग को पर बोटे, सीमा ख़ा आज यार आज शुशी के मोखे पर को चुटतो जाए काने मीजे अबे अन्दे, विजे उधार है, हाँ, विजे, आज असमे उल्फत भी है, मौका भी है, और दस्तूर भी, क्यों? ने, गोपाल, आज मैं नहीं गाऊंगा, अगर क्यों? क्योंकि आज मुझे इतनी खुशी मिली है, कि मुझे लफजों की कमी पड़ गई अरे, हमारी शादी और विजे का गाना नहीं, ना मुम्किन, आज मैं आवाज में तेरा साथ दूँगा, तू साज में मेरा साथ दे, कुछ ऐसा रागगा, कि तेरे दिल की बात, मैं आपने जुबां से कैसको, चल मैं दिल की दिल में रखता हूँ बत ये ही मेरा दोश है, मैं दिल की दिल में रखता हूँ बत ये ही मेरा दोश है, जिसमें जितना प्यार है, उतना वो खामोश है जिसमें जितना प्यार है, उतना वो खामोश है मैं दिल की दिल में रखता हूँ बस ये ही मेरा दोश है, जिसमें जितना प्यार है, उतना वो खामोश है मैं जितना प्यार है, उतना वो खामोश है मैं अपनी कहानी कैसे कहूँ, उसमें तेरा नाम दियाएगा मैं अपनी कहानी कैसे कहूँ, उसमें तेरा नाम दियाएगा गर होगी मेरी तुस्वाई तो दर तेरा भी जुख जाएगा अंजा में मुहाबत क्या होगा ये सोच के मैं धबराता हूँ तू ना मुझे पहचान सका बस इसका मुझे अपसोच है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है मैं दिल की दिल में रखता हूँ पस ये ही मेरा दोश है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है मुझे में कितनी बेचैनी है मैं काश कुझे बदना पाना जाहत के सारे शखनोखो तो मैं काश कुझे इदना पाना मैं अपने से पागल दिल को हर बार यही समझाता हूँ माना मदो होश है प्यार मेरा लेकिन मुझे में तो होश है माना मदो होश है प्यार मेरा लेकिन मुझे में तो होश है जिसमें जितना प्यार है इतना वो खामोश है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है मैं दिल की दिल में रखता हूँ पत यही मेरा दोश है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है मुझे मानना ही है तो अपने हातों से मेरा गला घुट देते ना लेकिन भगवार के लिए मुझे इस घुटन से निकाल दो गोबाल मुझे जाने दो मुझे जाने दो प्लीज मुझे जाने दो प्लीज मुझे जाने दोड़ा प्लीज मुझे जाने दो जाने दो पर आख लोगे नहीं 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 विजए बड़ा अच्छा किया है शाइद मेरी शादे के बाद तुझा अकल आ गए अब इन सब चीजों को यादे बनाकर रखने से क्या फार्द बड़ा अच्छा लगा कि तो बदल गए और रई बात इस दस्वीर की इसकी हाँ कोई ज़रूद ने ये सामने रहेगी तो तुर्जी डिस्टर भी करेगी लेकिन इसे फारेंगे इसकी जगा बदल देद इसे मैं आपने कमरे में ले जाता हूँ ठीक है गुद नाट ले बेटा जूस मी ले थैंक्स काका कितना बदल गया है बेटा तो कल तक तो अपने काम के बारे में सोचना भी पसंद नहीं करता था और अब अब सिख अपने काम के बारे में ही सोचता है पकड़ लिया देखा सीमा मैं कहता था ना रोज सुबे सुबे कहीं किसा जाता है क्यों साब हमसे कोई गलती हुई है कोई भूल हुई है नहीं तो तो फिर यह चक्कर क्या है तुम हमसे भाग क्यों रहे हो अरे अगर शादी केस का मतलब यह तो नहीं कि दो इंसानों को परिंदों की तरह पिंजरी में बंद कर दो ना खाने पर मुलाकात ना नाश्टे पर दर्शन इसलिए आज हमने यह फैसला किया है तुम्हें पकड़ेंगे तुम्हें हमारे साथ चलना होगा क्यों ठीक ही न विजय कहां अरे भाई घूमने फिरने भार खाना खाने देखो सीमा तो विचारी बोर हो गई तुम्हेंने सोचा अगर तुम साथ रहोगे तो इसका दिल लगा रहेगा है ना चलिए चलो चले बेखे न बीच में बेखे क्या हुआ क्या हुआ क्यों सीमा बेटर बेटर चलो विजय जिंदेगी भी कितनी कमाल की चीज़ है विजया है कल तक मैं ऐसे बेटा करते थे लेकिन रिष्टे कितनी अलग अलग थे एना कहां जाने मेरे ख्याल से वही जातूं सीमा से पहली बार मिले थे सीमा यह वही जगे ने जातों विजय से पहली बार मिली थे लगना बंके क्या नाटक किया था इसमें उस दिन मैं इसे पचास उबे की शद भी आ रहा था वो मोडुसाइकल रेस की कहानी टांग तूठना वाइलन बजाना गीत लिखना अब कर जाने अब चलते हैं वही बुरानी जगह व्यूटिफूल क्या जगह है चांती हो सीमा यह विजय की फेवरिट जगह है यह अक्सर यहां के तैरा करता है अरे मैं भी कितना पागल हूँ यहां ही तो सारा नाटक हुआ था विजय फूल में कूदा था चलाया था बचाओ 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 फिर बचाने वाला भी डूब गया था और तैरने वाला भी चलो गुपाल घर चलते हैं घर इतनी जल्दी अरे यार आभी तो मजा आने लगा है विजय विजय वो गाना सुना ना मुझे याद नहीं याद नहीं अरे यार तु तो किसी भी लड़की को देखे शुरू हो जाता था गाना सीमा भी तेरा साथ देगे एना सीमा मेरा मन नहीं है क्या यार मैं इतनी मेंनत कर रह और तुम लोग साथ ही नहीं दे रहे अच्छे, ठीक है, कुछ देर के लिए ये माल लेते हैं, कि तुम वही परानी प्रेमी का हो, और तुम प्रेमी, और मैं तुम्हार दोस गोपाल, ओके, कमून सीमा चलो घर चलते हैं रो रही हो, अर इतनी मुश्किलों के बाद, खुश्यों के बाल हमारी मुठी में आये है, इन्हें समय ट्लोसी मा, और रेत के तरह मुठी से पिसल जाएंगी विजे, क्या है यह विजे, कम से कम तुतोगा वाकिए वो कीट मुझे याद नहीं है, कुपाल मगर मुझे थोड़ थोड़ याद है, हाँ सानम, यह प्यार ही तो है कुपाल, कुपाल, क्या हुआ विजे I love you Sima I love you, Sima पिजे यह मैने क्या सोच लिया, भगवाद अपने तोस्द की पत्नी के बारे में पिजे तुम, तुम्हे आनी आना चाहिए था मेरा कोई गसूर नहीं है विजे, मेरा विश्वास करो, मैने तुम्हे खत लिखा था, एह पर में डाड़ी से मिलने के लिए तुम्हे बुलाया था देक्र मुझे क्या मालून था कि मेरा साथ क्या होगा, मेरा कोई कई सुर नहीं है विजे, साना कई सुर गोपाल का है, गोपाल ने मुझे धोका दिया है विजय, मैं तो शादी के मंदप पे भी यही तोच कर खुश होती रही, कि मेरी शादी तुम से हो रही है, तुम मेरी पती हो, मैंने आज तक गोपाल को अपना पती नहीं माना, मैं तो अब भी यही तोचती हो, कि तुम मेरी पती हो, तुम मेरी पती हो, विजय, सिर्ट तुम साथ और तूफानी रात सब कामोशी से सो रहें लेकिन इश की आग में जलने वाले दो प्रेमी क्यों सच्चाई का सामना काने की हिमत नी तुम्हें तू जो सोच रहा है वो सच्चाई नहीं है यार मेरा यकीन कर क्या मा अंधा हूं कैसे कर लो तुम्हारा यकीन अगर तुम् जोशी के इंजेक्शिन का क्या फाइदा उठाये तुम लोगोंने नफरत होगे तुम दोनों से तू इस वक्त ठीक से नहीं सोचा यार कोपाल मुझे तेरे प्यार हो तेरी दोस्ती की कसम यहां किसी ने कोई पाप नहीं किया अगर हमारी दोस्ती का जरा सा भी ऐसास बच मेरा हो तो मेरा यकीन कर पस अरे इडियट मज़ाग भी नहीं समझता जरा सानाटक की और बरदाश्ट नहीं हुआ और हमें देखो क्या-क्या बरदाश्ट का लित है श्री मतिजी आपको मालूम है कि आपके पती की तब्यद खराब है और इस वक्त आपको अपने पती के कमरे में होना चाहिए था ना कि अपने पुराने प्रेमी के कमरे में है ना चलता हूँ विचे गुद नाइट प्रेमी के अपने पती के आपको में है याँ विचे झालता है याँ प्रेमी के अपको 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 कि यह रेनू, कहने को तो बहुत कुछ है, लेकिन शायद इस वक्त ज्यादा नहीं लिख सकूँगा बस यूं समझ लो कि चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा है और तुम एक उचाले की करण, अकेला हो गया हूं और तुम्हारी जरूरत है इस वक्त, फॉरान आजाओ, लाफ पिछे कि बस्तूमी करने अजादा व तुम्हारी जहें, जब एकनिता मॉढा है आप अप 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 प्रेनो जवाब नहीं विजे सापका सप्राइज, हर बात में सप्राइज खत पढ़कर अप अभ्समझ में शादी पर नहीं बुलाया न? इसलिए सप्राइज देने बुलाया है तने बह़त मुबारख हो बहभान करे, तुम्हारी और विजे की ज़ोड़ि हमेशा सलामत रहे I'm so happy for you तुम्ही धोका खागई ना रेनू मैं विजय की नहीं गोपाल की पत्नी हूँ मेरी शादी विजय से नहीं गोपाल से हुई है क्या मुझे धोका दिया है मेरी साथ धोका हुआ है किसने तिया तुझे धोका विजय ने नहीं गोपाल ने गोपाल ने कि गोपालबी कर सकता है उसने तुमसे धोक्ता किया ये जानते है कि तुमसे दोस्स से पियार करती ओ- उसने अपने दोस्त विजह से धख किया यकीन नहीं आ था क्योगा है जो शक्स सो cargo में उची-उची बातए किया करता था वो इतनी जलील और गिरीवी हरकत भी कर सकता है यही ना रहे नूँ क्यों किया तुम दे ऐसा क्या बिगाड़ा था इन प्यार करने वालों ने तुम्हारा अरे इस मासूम में कौन सा पाप किया था क्या जवाब दिया है अपने दोस्त की दोस्ती का अरे जैसर दोस्त ने अपनी रगों से खून निकाल कर तुम्हारे रगों में जिंदगी भर्ती तुमने उस दोस्त को जीते जीम मार ढाला नहीं, रेनू विजए के लिए मौत जीनी जिंदगी की द्वा मंगो सा यह मेंने हमिसे उसका भला चाहा है उसकी सलामेतिकी दुआ मांगी मैंने देखा कितनी लंबी उमर है मेरे दोस्की चांते है विजे अभी तुम्हारी जिकर हो रहा था तुम कब आई अभी खाना खाया अरे भाई तुम्हारी तु इंदिजार हो रहा था काका जल्दी से खाना लगाओ आज बहुत दिन और बाद सब साथ मिलकर खाएंगे लो यह लो बेटा या बात है काका आज आपके बहुमार से खाना क्यों नहीं आज वो नहीं खाएगी क्यों क्योंकि वो बेचारी भूल गई थी कि आज करवा जाओत का बरत है अच्छा मैंने उसी याद दिला है कि बेटी अपने पती की सलामती के लिए रख ले तुम लोग खाना खाओ कितनी अजीब बात है विजय कभी कभी पती के नाम से कितना कंफ्यूशन हो जाता है न क्या बात है पेट भर गया मेरा भी पेट भर गया पता नहीं आजकल भोकी नहीं लगती को देखिया ना तुमने रेनू रोज यही तमाशा होता है मैं थंगा चुकी हूँ मैं बार क्यों नहीं जाती नहीं सी बार रेनू मेरी जिंदगी अब जहनू बन गई है पिछे को बचा लो सिर्फ तुमसे बचा सकती हो मैं मुझ पर यह सार कर दो रहे हूँ चीज़ दिर्व गद मॉनिंग गद मॉनिंग क्या हुआ यह फूल अच्छा है ना इसे निकाल दो प्लिस क्यों ओ अब समझें यह फूल तुम्हें सीमा की याद दिलाता है ना भगवान के लिए रेनू भगवान तो मैं तुम्हें समझती थी विजय तुम्हें एक देवता समझती थी सोची थी कि तुम इंसान होकर भी इंसानों से कही उच्छे हो एक ऐसा इंसान जो अपनी जिंदगी अपनी मुहबबत किसी और को सौंप कर भी शान्त था अपना सब कुछ खो कर भी खुश था खल तक जिसकी पूजा करने का जी चाहता था वो तो एक कमसोर सी मूरत निकला मेरी जांच की कसौंटी पर तो तुम खोटे सिक्य की तरह निकले अपने दोस पे की हुई महरबानी जिसे हम सब तुम्हारे कुर्बानी समझ रहे थे तुम्हारे खोदगर सी निकली यह सच नहीं है रेनो सच क्या है विजय क्या यह सच नहीं कि तुम्हें सीमा को इस घर में गोपाल की खातिर नहीं अपनी खातिर रखा है नजरों से प्यास बुझाली तो क्या फर्क पड़ेगा जरों से यास प्यास मुझे माफ करतो प्रीज मैं वादा करता हूँ मैं फिर कभी तुमें शिकायत का मोगा नहीं दूगा, कभी नहीं मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं देजे वलती मेरी थी मुझे माफी तुम मुझे मागनी चाही I'm sorry Ah, good morning kids Good morning uncle Good morning uncle क्या हुआ आज घूमना नहीं गए? बस अंकल निकल ही रह थे देखो बेटी हम ये कहने आये हैं कि तुम्हारे डैडी उननिस तारीख को यहां आ रहे हैं Really? What a surprise Exactly, और हम भी चाहते हैं कि हम उनने एक surprise देदे उननिस को वा आ जाएंगे PCA को तुम्हारे मंगनी के ख़बर देदे तो बिचे क्या मर्जी है तुम्हारी? ये सर्ट जुकाने का मतलब हाँ है ये ना जैसा आपको अच्छा लगई अंकल और विज्या बिचे तुम्हारी क्या रहा है? आपकी जो मर्जी अंकल वही मेरी इसका मतलब है कि मैं दीवान साहब को मंगनी की खुश्खबरी दे सकता हूँ और हम भी चाहते हैं कि हम उन्हें एक सप्राज देते हैं उन्नीश को वा जाएंगे, पीछ एक किट को तुम्हारी मंगनी की खबर दे दे इसका मतलब है कि मैं दीवान साहब को मंगनी की खुश्खबरी दे सकता है आप आप हुआ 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 और मैं ऑलाओ था के ब्रीने में टने का दोल तोली दोलाओ वखरण है हाग घा घा बनननना ऑड़ोड़ُ हृश टाइ चरह पृश्रीन क्वाइब नियुक्ष नाजर भी पिस्टोफ ये फिस्टोफ़जर्च तुट्व जोगल आए ये उची ए ये पिस समत यहर्ण जोगल टिल हुआए विदे आ एंटर इंटर फिस्टोफ़ ये झास खान भील्ट आपी करता है गोपल! रेनु! रेनु! रेनु, गोपल को बचालो! गोपल को बचालो! प्लीज, रेनु! गोपल? गोपल? गोपल! फॉरण विजय को फोन को रो, इंजेक्शन के लिए! हलो? हलो, विजय? लुर दोपल विजय विए विजय वुर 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 पिज़ आगे, वो आगे पिज़े, कोपाल, सब भी कुछ आगा है तसलिया का रहे गेता, यार, बहुत दिल लगा दी तेरी दवा तलाश कराना था दवा? तुबागों को बहुत मानता है न? तुम आने सोचा, दुआ मांगने किया होगा कि यह उपर वाले, जल्दी से मेरे दोस्ट गोपाल को फर भुला ले गोपाल तक दुषी मा से शादी कर सके है न? ये तू क्या कह रहा है यार? क्यू कर रहा है ये सब? क्यू हमारी दोस्ती और विश्वास के माथे पर तूमत का ये कलंक लगा रहा है? नफरत की वो कौन सी आग है, जिसमें हम सब एक साथ जल रहे हैं? हमारे दर्मियान वो कौन सी कांच की दिवार है, जिसमें से हम एक दूसरे को देख तो सकते हैं, मगर चू नहीं सकते हैं. इस घुटन से भारा दोस्त, शक और नफरत के चश्मे को अपनी आखों से उतार भेग, अपने चाहने वालों को एक बार फिर से पहचान, उगल दे अपनी आत्मा पर पड़े हुए उस जहर को, कौपाल, मैं वो सारा जहर अम्रिद समझ कर पी जाऊंगा, बोल यार, तिरी अपनी बीमारी का इलाज यही है, बोल, कह दे अपनी मन की बात, कह दे अपनी मन की बात ठीक हैता है तू, आज ही मुझे कहना है, और आज ही तुझे सुनना है तू किसी रूपा नाम की लड़की को चानता है रूपा, आज रूपा, यही तो नाम था उसका, रूपा, रूपा एक बार, एक बार प्यार से तु बोल, प्यार से तु बोल मेरे यार जब एक लड़का किसी लड़की से मिले, उसे हो जाता है त्यार वहूसे तो कुछ भी न कहे, पर जिल को यह कहता है या रूपा तू उसे कैसे जानता है? मैं कैसे नहीं जानूगा उसे उसे अगर खराश पे लगते तो मेरी कलेजे पे दरडारी पड़ जाती वह उदास होती तु मन करता सारी दुनिया के असी चीन लू वह रूटती ना? तो मेरी जिन्दगी रूट जाती मैं उसे कैसे नहीं जानता है? वह मेरी सिंदगी थी मेरी वजूद का एक लोटा हिरसा थी वह मेरा अपना खोन थी मैं उसे कैसे नहीं जानता है? वो मेरी अपनी भेंटी कुपाल और तू मुझ से मेरे संबंद की पैचान पूछ रहे एक मामूली सा इंसान था मैं लेकिन अपने आपको दुनिया का सबसे खुशन सी भाई समझता था एक ही जुनून था मेरा कि अपनी बेहन की डॉली को कांदा दूँ अपने लाट प्यार से उसकी खुश्यों को पूरा करता रहा अपनी मेहनत और पशीनी की कमाई से उसके दहेज का सामान बनाता रहा अपनी सीता जैसी बेहन के लिए डूणता रहा मैं भी किसी एक राम को तेकि नजर लग गई नजर लग गई मेरी बेहन को शायद मेरी अपनी नजर लग गई मेरी गुडिया को उसकी सहलियों के जिद के आगे मैं हार गया और भेज दिया उसे गंजाने शहर में जहां कोई राम ने रहता था उस मासूम सी कली को वहां भेज दिया जहां एक भवरे कुपल उस दिन उस भवरे का नाम दीपा कन्ना था यही नाम बताय था तुन्हें उसे विज्जे हां ताही खत लिखे लेकिन किसी खत का जवाब नहीं मिला और मिलता भी कैसे अड्रेश यो गलत दिया था तुन्हें मेरे स्वर्ग जैसे घर में तुन्हें आग लगा दी और तेरा लगाय वह फरेब का पौदा उसके अंदर धीरे धीरे बरता गया उसकी यह महबद उसके लिए रुस्वाई कर सामान ना बन जाए लुपा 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 मेरी बहन ने आत्मात्या कर ली नहीं हाँ विजे तुमने मुझसे मेरी जिंदीकी की सबसे प्यारी चीज़ चीन ली तुमने मुझसे मेरी भेन चीन ली उसकी चिता के साथ मैंने उसके दहेज और अपने घर को भी आग लगा दी उस आग को नफरत बनाके तुम्हारे शेहर में चलाया यह सोचके कि मैं तुमसे भी तुम्हारी भेन चीन लूगा लेकिन कुद्रत ने मेरे साथ फिर मजाग किया मेरे दुष्मन की कोई भेन ही नहीं थी जिसे मैं मारने आय था उसने मुझे जिन्दगी दी अपनी रगों से खुन नी चोड़कर उसने मेरी रगों में भर दिया कुपाल, जिसका मैं नाम और निशान मिटाना चाहता था, उसने मुझे जिन्दगी ती, जिससे मैं नफरत करता था, उसने प्यार और मोहबद निछावर की, लेकिन जब रूपा की चिता मेरे सामने आती, तो मुझे तुझे नफरत होती, और मैं इंतजार कने लगा उस दिन आई, लेकिन मैंने क्या गुना किया था, गोपाल, सदा मुझे क्यों दी तुमने, कील मेरी चाहती में क्यों ठोकते रहे तुम, बोलो, तुम्हारी तो रक्षा की है मैंने, और नहोच तकता था, कि तुम भी मेरी भेन रूपक, मैं तेरा गुनिगार हूँ, मैंने तेरी सा जीप भरके सजा दे, यही तो नहीं कर सकता विजय, एक दोस्ट बनके तुझे माद नहीं सका, और एक भाई बनके तुझे माफ नहीं कर सका, इसलिए मैंने तुम्हारी जुल्म, और अपनी जिंदीगी के एक मयाद मुकरर करती, जिस दिन से मैंने सीमा से शादे की, मैंने एक ऐसा जहर खाना शुरू कर दिया, जो आदमी के जिसम को चली कर देता है, और जिसका कोई लाज नहीं, यह तुझे क्या किया, मैं आखरी डोज ले चुका हूँ विजय, नहीं कोपाल, मैं जानता हूँ, मैं कल की सुबा नहीं दोस्त, आज कुछ मत कहें, मैं जा रहा हूँ, मुझे, जी कोपाल, तु नहीं जा सकता, तु नहीं जा सकता मुझे जोड़कर, गोपाल अगर तु मुझे जोड़कर चला गया, तो मेरा सब कुछ जिन जाएगा, मैं अपना सब कुछ लुटाने को तही हरू है, गोपाल, अगर तुझे कुछ हो गया, तु मैं जीते जी मर जाओंगा, नहीं यार, भगवान के लिए मेरी जिंदगी ले ले, भगवान के लिए मेरी जिंदगी ले, मगर ऐसी मौत मत दे, जो मौत से भी बत्तर हो, तु अकेला नहीं विजे, तुम्हारी अमानत, घंगा क मेरे पावित्र है मेरे पास, कुपाल, सीमा, सीमा, तु आदा कर विजे, तु सीमा को अपना लेगा, नहीं, मेरे मन का बोच, मेरे मन का बोच हलका हो जाएगा, यार, मैं रूपा के सामने मूँ दिखानी के लायक तो हो जाओंगा, उसे कह तो सकूँगा, कि कुद्रत और प्यार के संबन तोड़े नी जा सकते, तु आदा कर, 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 मैं वादा करता हूँ, मैं वादा करता हूँ, कुपाल, मेरे मन का बोच हलका हो किया, रेनो, तु मुझसे नाराज तो नहीं ना, नहीं कुपाल, मेरे तस्व आज ही तो असली रंग देखा है मैंने, एक भाई को पहचाना है तो फिर में नहीं रूपा बन के मुझे माफ करते ना, माफ करते मुझे सीमा, मुझे माफ करते ना, माफ करते ना मुझे विजे, कोपाल, मुझे कुछ दिखाए नहीं दा विजे मैं तेरी बाव में बनना चाहता हूँ यार नहीं गोपाल गोपाल के चले जाने से बीते हुए प्रेश्यत के बोज से थके हुए विजय वर्मा का ये आलम है कि फूलों से तालुक कब तो है मगर इतना जब जिक्र बहार आया समझे के बहार आई प्रेश्यत के बहार आई प्रेश्यत के बहार आई प्रेश्यत के बहार आई